How friends, कैसे हैं आप? I hope you good and fine. आज की वीडियो में बात करते हैं Hindu, Sikh, Jain, Buddhist, ये सारे Hindu की डेफिनेशन में कैसे आते हैं और मुस्लिम्स, क्रिश्चियन एंड ज्यूस ये Hindu की डेफिनेशन से बाहर कैसे हैं। देखिए दोस्तों, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया है ये सेकुलर है, यानी कि सभी धर्मों के लिए हमारा भारत है और भारत में सभी धर्मों के लोग रहते हैं। सो दोस्तों, अगर हम बात करें Sikh, Jain, Buddhist ये Hindu की डेफिनेशन में क्यों आते हैं, क्योंकि हमारा जो लॉ है जैसे कि Hindu marriage act, Hindu succession act, Hindu adoption and maintenance act और जितने भी Hindu से रिलेटेड लॉ हैं उसमें जब इसकी एप्लीकेबल की बात करी जाती है, किस किस पे एप्लीकेबल होता है ये Hindu law, तो उसमें Sikh, Jain, Buddhist का नेम लिखा हुआ है कि जो व्यक्ति Sikh होगा, Jain होगा, Buddhist होगा, उसके ऊपर Hindu law गवर्न करेगा और उसके ऊपर सारे Hindu marriage act, Hindu succession act, Hindu adoption and maintenance act, जितनी भी प्रोविजंस होंगी ये सारे इस अकॉर्डिंग ही चलेंगी। अब बात करते हैं क्रिश्चियन, Jain, क्रिश्चियन सॉरी मुस्लिम और ज्यूस, ये सारे Hindu की डेफिनेशन से बाहर क्यों हैं? क्योंकि दोस्तों इनका अलग लॉ बना हुआ है, मुस्लिम्स को अलग जो है सेरेमनीज हैं, कस्टम्स हैं, क्रिश्चियंस के अलग सेरेमनी है, कस्टम्स हैं, लेकिन Sikh, जो Buddhist और Jain के सिमिलरली सेरेमनीज होते हैं, कुछ डिफरेंस होगा लेकिन जो है सिमिलरली सेरेमनीज और कस्टम्स होते हैं। सो, इसीलिए मुस्लिम्स, क्रिश्चियन, Jain क्योंकि ये अलग लॉ से प्रिवेल करते हैं, इसीलिए इनको Hindu की डेफिनेशन में नहीं डाला गया। अब आपके मन में एक और क्वेश्चन आ रहा होगा कि अगर कोई व्यक्ति ऐसा है वो किसी भी धर्म की कैटेगरी में नहीं आ रहा, ना तो मुस्लिम है, ना तो क्रिश्चियन है और ना ही ज्यूस है, इन तीन कैटेगरीज में नहीं आ रहा अगर कोई व्यक्ति, तो उसका जो है उसको किस तरह से देखा जाएगा? क्या वो Hindu की तरह देखा जाएगा? क्या उसके ऊपर Hindu law एप्लीकेबल होगा या नहीं होगा? देखिए दोस्तों, अगर कोई भी ऐसा व्यक्ति है जिसके जो ना तो मुस्लिम है, ना तो क्रिश्चियन है, ना तो Hindu है और ना ही ज्यूस है, ना ही Sikh, Jain, Buddhist कोई भी नहीं है, तो उसके ऊपर Hindu law गवर्न करा जाएगा। उसके ऊपर Hindu marriage act, Hindu succession act, Hindu adoption and maintenance act की प्रोविजन जो है उसके ऊपर लागू करी जाएंगी। ऐसा इसीलिए है क्योंकि हमारा लॉ कहता है सेक्शन टू एप्लीकेबिलिटी, जिसमें Hindu law के बारे में बताया हुआ है, उसमें यह कहा गया है कि अगर कोई व्यक्ति जो कि किसी भी धर्म में नहीं आ रहा तो उसके ऊपर Hindu law लगेगा। Hindu marriage act, Hindu succession act, ये सारे लॉ से वो गवर्न करा जाएगा जब तक वो व्यक्ति अपना अपना कोई प्रूफ नहीं देता कि मैं जो है Hindu Hindu में नहीं आता हूँ।
अगर वो व्यक्ति ऐसा प्रूव कर देता है कि मैं Hindu में नहीं आता हूँ, तब उस व्यक्ति के ऊपर Hindu मैरिज एक्ट नहीं लगेगा। अगर वो प्रूफ नहीं कर पाता, ना तो मुस्लिम है, Sikh है, ना तो मुस्लिम है, क्रिश्चियन है, Jain, ज्यूज़ है, तो अगर प्रूफ नहीं कर पाता उसके ऊपर Hindu law ही गवर्न करेगा। सो दोस्तों, I hope आपको समझ लग गया होगा। Hindu, Jain, Buddhist जो हैं वो अपना Hindu law Hindu law से गवर्न करते हैं और क्रिश्चियन, मुस्लिम और ज्यूज जो है Hindu law उनके ऊपर एप्लीकेबल नहीं होता। ये कहता है सेक्शन 2 एवरी Hindu law का। अगर आपको छोटी सी वीडियो अच्छी लगी लाइक कर दे, चैनल को सब्सक्राइब कर दे। डाउट है कमेंट बॉक्स में जाएं।